वैश्वी करण के कारक वैश्वी वैश्वी करण के प्रक्रिया को टेवी पाराई के समय है यह कि एक दूसरे से अच्छे वैपारिक सब्मंद बन गए और वैश्वी करण का लाब ले रहे हैं प्रद्योगी की वैश्वी करण के प्रक्रिया को तेवर करने में सूचना एवं संचार प्रद्योगी की ICT, Information and Communication Technology के विकास ने महतुपूर्ण भूमिका निभाई है आप जानते हैं कि आज के युग में Computer Network, Mobile, Email, E-commerce, WhatsApp, आधी के सुविधाएं हमारे जीवन का प्रमुखंग बन गई है संचार उपग्रवों के विकास ने इस सूचना तंत्र को काफी आसान बना दिया है अनेकों कमपनियां इसी तंत्र का फायदा उठा कर अपना कारोबार फैला रही है उन्हें उत्पादन से संबंधित त्वरित सूचनाय उपलब्ध हो जाती है जिनका विसलेशन करना और उसके आधार पर निड़ने लेना काफी आसान हो जाता है उत्पादन की पूरी व्यवस्था को एक ही इस्थान से नियंत्रित किया जा सकता है बैंकों की कारपिनाली में भी काफी बदलाव आया है तथा RTGS के माध्यम से लेन देन करना अब काफी आसान है परिभान के साधनों का अत्यदिक विकास होना भी वैश्वी करन का एक प्रमुक कारण है आज विदेशों में माल भेजने हैं तो बंदरगाहों पर बड़े-बड़े कंटेनरों में वस्तुए पैक कर दी जाती है ये कंटेनर सामान के आकार के होते हैं तथा इनके द्वारा माल का जहाजों पर लदान वा उतारना आसान है पिछले साथ वर्षों में माल को समुद्री मार्क से लाना ले जाना सस्ता हो गया है